Hello दोस्तों, मैं मुनव्वर और आप देख रहे हैं M TECH Munawwar channel को। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा जो कि बहुत ही पावरफुल एप्लीकेशन है और इस एप्लीकेशन में बहुत सारे माइक्रोस को क्रिएट करके आप अपने मोबाइल को बिना छुए हुए बहुत सारे काम करा सकते हो। मतलब बहुत सारे Task अपने मोबाइल से परफॉर्म करा सकते हो, वो भी बिना छुए। मतलब आप चाहते हो कि कुछ ऐसे काम जो आपका मोबाइल खुद ब खुद अपने आप ही कर दे ऑटोमेटिकली, आपको अपने मोबाइल को छूना ना पड़े। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे कि हम यूट्यूब देखते हैं तो यूट्यूब पर जो ऐड आती है उसको हमें पाँच सेकंड के बाद स्किप करना होता है, लेकिन अगर आप चाहते हो कि आपका मोबाइल ऑटोमेटिकली उस ऐड को स्किप कर दे तो ये काम आप करा सकते हो, वो भी बिना छुए। मतलब आपका जो मोबाइल है वो ऑटोमेटिकली उस ऐड को स्किप कर देगा। और दोस्तों इसके अंदर बहुत सारे जो माइक्रोज है आप उसको क्रिएट कर सकते हो, अलग अलग Task perform करा सकते हो। मतलब आपको किसी और एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, इसी एप्लीकेशन के अंदर आपको सब कुछ मिल जाएगा। आप इसके अंदर माइक्रोज को क्रिएट कर सकते हो और इसके अंदर आपको अगर कोई भी माइक्रोज बनाने नहीं आता है तो भी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इसके अंदर आपको बहुत सारे रेडीमेड माइक्रोज मिल जाएंगे जिसको आप सिंपली एक क्लिक में सेव करके बहुत सारे काम करा सकते हो। और इस एप्लीकेशन के लिए दोस्तों आपका मोबाइल रूट होना भी ज़रूरी नहीं है, मतलब आपके सभी मोबाइल में ये वर्क करेगा। तो ये सब जानने के लिए दोस्तों इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना। और दोस्तों यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले जितने भी व्यूवर्स है उनसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे M TECH Munawwar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से रेड कलर के बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे कर लो। तो इस वीडियो के एंड तक बने रहे। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके रखा है और इस एप्लीकेशन का नाम macrodroid है और ये आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। आपको इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ से भी जाके आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हो। और दोस्तों अगर मैं आपको दिखाऊं तो आप यहाँ पे देखोगे कि इसके जो डाउनलोड है यहाँ पे आप देख सकते हो वो एक करोड़ प्लस है यहाँ पे। और इसकी रेटिंग भी आप देखोगे तो यहाँ पे इसकी रेटिंग यहाँ पे देख सकते हो फोर पॉइंट फाइव की इसकी रेटिंग है और इसके रिव्यू भी बहुत ही अच्छे हैं, मतलब काफ़ी पावरफुल एप्लीकेशन है दोस्तों। तो इस एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा दोस्तों, वहाँ से जाके इसको इंस्टॉल कर सकते हो। सिंपली इस एप्लीकेशन को यहाँ पे ओपन करते हैं और ओपन करने के बाद यहाँ पे जो भी परमिशन मांगेगा उसको अलाउ कर लेना है, जो भी परमिशन ये मांगेगा उसको सबको अलाउ कर लेना है। तो उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे आपको कई ऑप्शन देखने को मिल रहा है। यहाँ पे बहुत सारे जो माइक्रोज है वो यहाँ पे आप क्रिएट कर सकते हो, यहाँ पे कई माइक्रोज को यहाँ पे ऐड कर सकते हो और यहाँ पे आपको इंपोर्ट एक्सपोर्ट का भी ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ से आप सारी फाइल को यहाँ पे शेयर भी कर सकते हो और यहाँ पे रिसीव भी कर सकते हो। तो काफ़ी पावरफुल एप्लीकेशन है दोस्तों। इस एप्लीकेशन की मदद से आप बहुत सारे Task यहाँ पे परफॉर्म करा सकते हो। इसके लिए आपको कोई भी एक्स्ट्रा एप्लीकेशन इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बस खाली आपको आइडिया होना चाहिए कि किस तरह से माइक्रोस को क्रिएट करते हैं। और दोस्तों जिनको माइक्रोस क्रिएट करना नहीं आता है तो उनको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे आपको बहुत सारे रेडीमेड माइक्रोस मिल जाएंगे जिनको एक क्लिक में यहाँ पे सेव कर सकते हो। तो यहाँ पे आप नीचे की तरफ देखोगे तो यहाँ पे होम माइक्रोस, यहाँ पे टेम्पलेट सेटिंग है। तो यहाँ पे माइक्रोस पे क्लिक करता हूँ तो जो भी यहाँ पे माइक्रोस क्रिएट करेंगे या फिर जो भी सेव करेंगे वो यहाँ पे आपको शो होगा। और यहाँ पे टेम्पलेट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे जो रेडीमेड माइक्रोस है यहाँ पे आपको मिल जाएंगे।
यहाँ पे आपको बने बनाए माइक्रोस मिल जाएंगे। यहाँ पे आपको कुछ भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली आपको यहाँ पे जो भी माइक्रोस पसंद है या फिर आप जो भी यहाँ पे Task perform कराना चाहते हो वो वाले माइक्रोस को यहाँ पे आप सिंपली एक क्लिक में यहाँ पे सेव कर सकते हो। और यहाँ पे ऊपर की तरफ आप देखोगे यहाँ पे टॉप न्यू है, तो यहाँ पे जितने भी न्यू माइक्रोज है वो यहाँ पे आप देख सकते हो। यहाँ पे टॉप रेटेड वाले माइक्रोज यहाँ पे आप देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे जितने भी लेटेस्ट है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे बहुत सारे नए नए माइक्रोज यहाँ पे ऐड होते रहते हैं। और यहाँ पे टॉप यूज़र पे देखोगे तो यहाँ पे जितने भी टॉप यूज़र है जो नए नए माइक्रोज को क्रिएट करते हैं वो यहाँ पे आप देख सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको माइक्रोस क्रिएट करना नहीं आता तो यहाँ पे आपको टेम्पलेट में बहुत सारे जो माइक्रोस है वो यहाँ पे रेडीमेड मिल जाएंगे, जिसको आप सिंपली एक क्लिक में उसको सेव कर सकते हो। तो जैसे कि मैं आपको यहाँ पे एक माइक्रोस को यहाँ पे सेव करके बताता हूँ, जिसको मैं यहाँ पे बनाऊंगा नहीं, सिर्फ यहाँ पे सेव करूँगा। जैसे कि यहाँ पे यूट्यूब देख सकते हैं, यहाँ पे यूट्यूब ऑटो स्किप ऐड, जैसे कि हम यूट्यूब पे वीडियो देखते हैं उस पर जो भी ऐड आती है, जैसे पाँच सेकंड की ऐड होती है, तो इस माइक्रोस को यहाँ पे अगर सेव कर लेते हो तो पाँच सेकंड के बाद दोस्तों वो ऑटोमेटिकली मतलब स्किप हो जाएगा। तो इसको मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हो ये यहाँ पे किस तरह से बना हुआ। और यहाँ पे एक आइडिया भी ले सकते हो कि इस माइक्रोस को यहाँ पे किस तरह से यहाँ पे क्रिएट किया गया है, यहाँ पे ट्रिगर्स में क्या-क्या लिया गया है या फिर एक्शन में यहाँ पे क्या-क्या ऐड किया हुआ है। यहाँ पे आप एक आइडिया ले सकते हो और यहाँ पे माइक्रोस को क्रिएट कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, इस माइक्रोस को सेव करने के लिए सिंपली यहाँ पे जो प्लस का आइकॉन है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे ये माइक्रोस सेव हो जाएगा। और दोस्तों अगर आपको कोई परमिशन मांगता है तो उस परमिशन को आपको अलाउ कर देना है। तो यहाँ पे आप माइक्रोस में देखोगे तो यहाँ पे वो माइक्रोस ऐड हो गया है, जैसे कि चार्जिंग वाला है जिसको मैंने क्रिएट किया है, जो कि मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। और जो यहाँ पे यूट्यूब ऑटो स्किप ऐड वाला जो माइक्रोस है वो भी यहाँ पे सेव हो गया है। तो चलो अब हम देखते हैं कि ये काम कैसे करता है। जैसे कि हमने इस माइक्रोस को यहाँ पे सेव कर लिया है। अब सिंपली अपने यूट्यूब पे जाते हैं और यूट्यूब पे जाने के बाद यहाँ पे वीडियो प्ले करते हैं। तो चलो यहाँ पे मैं यूट्यूब को ओपन करता हूँ और यहाँ पे एक वीडियो को यहाँ पे प्ले करता हूँ। तो यहाँ पे जो ऐड आएगी उस ऐड को हम देखेंगे कि वो पाँच सेकंड के बाद स्किप होता है कि नहीं। तो यहाँ पे मैं एक वीडियो को यहाँ पे प्ले कर लेता हूँ। तो चलो मैं इस वीडियो को यहाँ पे प्ले करता हूँ और देखेंगे इस पे जो ऐड आएगी वो ऐड ऑटोमेटिकली यहाँ पे स्किप होती है कि नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे एक और ये यहाँ पे स्किप, यहाँ पे देख सकते हैं ऐड स्किप हो गया। इसी तरह से यहाँ पे मैं एक और वीडियो यहाँ पे प्ले करता हूँ, यहाँ पे भी ऐड आ गई है। यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे ऐड यहाँ पे चलना शुरू हो गया है। यहाँ पे दो और ये मतलब स्किप हो गया। देखा दोस्तों आपने किस तरह से यहाँ पे ये माइक्रोज है वो यहाँ पे वर्क करता है। तो काफ़ी पावरफुल एप्लीकेशन है। इसी तरह से आप यहाँ पे बहुत सारे जो माइक्रोज है उसको सिंपली एक क्लिक में यहाँ पे सेव कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे स्पाई वॉइस रिकॉर्डिंग यहाँ पे देख सकते हो, इसको यहाँ पे सेव कर सकते हो। आप यहाँ पे सीक्रेटली वॉइस को रिकॉर्ड कर सकते हो या फिर यहाँ पे सीक्रेट रिमोट कॉल है उसको भी यहाँ पे आप सेव कर सकते हो। यहाँ पे मतलब सारी डिटेल जैसे कि एसएमएस कॉल वगैरह सब कुछ यहाँ पे जान सकते हो। जैसे कि यहाँ पे चार्जिंग कनेक्टेड साउंड है, तो इसी तरह से मतलब यहाँ पे आपको बहुत सारे जो माइक्रोज है वो यहाँ पे मिल जाएंगे। जैसे कि यहाँ पे व्हाट्सअप रीड है, जैसे कि मान लो आप यहाँ पे म्यूज़िक सुन रहे हो और आपके व्हाट्सएप पे कोई भी मैसेज आता है तो इस माइक्रोस को अगर सेव कर लेते हो तो आपके व्हाट्सएप पे जो भी मैसेजेस आएंगे और आप अगर म्यूज़िक सुन रहे हो तो आपके व्हाट्सएप के सारे मैसेजेस आपका फ़ोन खुद ब खुद आपको पढ़ के सुना देगा। और दोस्तों अगर आप इस एप्लीकेशन को फ्री में यूज़ करना चाहते हो तो पाँच माइक्रोस से ज़्यादा आप यहाँ पे सेव नहीं कर पाओगे। अगर आपको ज़्यादा सेव करना तो आपको इसे परचेज़ करना होगा, लेकिन पाँच माइक्रोस काफ़ी होते हैं दोस्तों। तो चलो यहाँ पे मैं आपको एक माइक्रोस यहाँ पे क्रिएट करके यहाँ पे बताता हूँ कि किस तरह से क्रिएट करते हैं। जैसे कि मान लो यहाँ पे मैं अपने मोबाइल के अंदर अगर मैं चार्जिंग करूँ तो मेरा मोबाइल यहाँ पे साइलेंट हो जाना चाहिए। अगर मैं चार्जिंग से यहाँ पे बाहर निकालता हूँ तो ऑटोमेटिकली ये नॉर्मल हो जाना चाहिए। तो इसको हम कैसे क्रिएट करेंगे कि हमारा मोबाइल में जब हम चार्जिंग लगाए तो वो साइलेंट हो जाए और जब हम चार्जिंग से उसको मतलब डिस्कनेक्ट करें तो वो नॉर्मल हो जाए। तो इसके लिए क्या करेंगे दोस्तों, हम प्लस के आइकॉन पे क्लिक करेंगे। प्लस के आइकॉन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिख रहे हैं। एक है ट्रिगर्स का, दूसरा है एक्शन का और तीसरा है कॉन्स्टेंस का। तो यहाँ पे हमें तीन ऑप्शन देखने को मिलता है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, जो ट्रिगर वाला ऑप्शन है उसका काम ये है कि दोस्तों आप क्या कराना चाहते हो, मतलब आप क्या कराना चाहते हो, क्या परफॉर्म कराना चाहते हो, वो आप ट्रिगर वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो उसको यहाँ पे सेट कर सकते हो। और उसके बाद जो एक्शन वाला है उसे ये मान लो जिसे कब और किस वक्त कैसे काम होना है, उसका जो तीसरा ऑप्शन है कॉन्स्टेंस का, वैसे तो ये ऑप्शनल है लेकिन ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये बताएगा कि कब कैसे क्या परफॉर्म होना है। तो सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे जो ट्रिगर है उस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे मैं क्या करूँगा, जो बैटरी पावर है इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पे पावर कनेक्टेड है इस पर क्लिक करूँगा। तो यहाँ पे जो सबसे पहला ऑप्शन है पावर कनेक्टेड, इसी पे ओके कर लूँगा और यहाँ पे तीनों ऑप्शन है इसको क्लिक कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे सिंपली ओके कर देंगे। तो ये तो हो गया हमारा पावर कनेक्टेड का। तो अब हमें क्या करना है दोस्तों, अब हमें क्या करना है, एक्शन में जाना है और एक्शन में जाके हमें क्या करना है, यहाँ पे नीचे आना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेगा वॉल्यूम का, इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा वाइब्रेट। जैसे कि हम अपना जब पावर कनेक्ट करें अपने मोबाइल में तो हमारा मोबाइल क्या करना चाहिए, यहाँ पे वाइब्रेट हो जाना चाहिए, मतलब साइलेंट हो जाना चाहिए। तो इस पर हमें क्लिक कर देना और इसे ओके कर देना है। तो हमारे एक्शन पे क्या हो गया दोस्तों, यहाँ पे जो वाइब्रेट है वो यहाँ पे इनेबल हो गया है। मतलब जैसे हम पावर कनेक्ट करेंगे तो हमारा जो मोबाइल है दोस्तों वाइब्रेट मोड पे हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे डिस्कनेक्ट वाला भी यहाँ पे सेट कर देंगे। सिंपली प्लस पे वापस से क्लिक करेंगे, फिर से यहाँ पे बैटरी पावर पे जाएंगे और यहाँ पे जो पावर कनेक्टेड है इस पर क्लिक करेंगे और इस बार हम सेलेक्ट करेंगे पावर डिस्कनेक्टेड, इस पर ओके कर देंगे। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे वापस से एक्शन पे जाएंगे। एक्शन पे जाने के बाद फिर से वॉल्यूम पे जाएंगे। वॉल्यूम पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे फिर से वाइब्रेट पे चले जाएंगे और इस पर क्लिक करने के बाद इस बार हमें सेलेक्ट करना है नॉर्मल वाइब्रेट ऑफ, मतलब चार्जिंग डिस्कनेक्ट के बाद हमारा जो फ़ोन है वो नॉर्मल हो जाना चाहिए। यहाँ पे सिंपली ओके कर लेंगे। तब यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे ट्रिगर्स में और एक्शन में हमने जो ऑप्शन है यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है। यहाँ पे पावर कनेक्टेड का और डिस्कनेक्ट का दोनों ही ऑप्शन यहाँ पे सेट कर लिया है। अब यहाँ पे बारी आती है कॉन्स्टेंस की, जो कि हमें ये बताएगा कि कब कौन सी चीज़ परफॉर्म होनी है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले जो वाइब्रेट वाला ऑप्शन है उस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे ऐड कॉन्स्टेंस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको चले जाना है यहाँ पे बैटरी पावर पे। और यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे जो पावर कनेक्टेड है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे जो पावर कनेक्टेड है पहले से उसी पे आपको ओके कर देना है। उसके बाद सिंपली यहाँ पे फिर से आपको क्या करना है, ओके कर देना है। तो यहाँ पे पहला काम हो गया, जिससे हम यहाँ पे पावर कनेक्ट करेंगे तो हमारा मोबाइल जो है वाइब्रेट हो जाएगा। इसी तरह से हमें वाइब्रेट ऑफ पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे फिर से आपको ऐड कॉन्स्टेंस में चले जाना है और यहाँ पे बैटरी पावर पे क्लिक करना है। फिर से आपको पावर कनेक्टर पे क्लिक करना है और इस बार आपको पावर डिस्कनेक्ट पे क्लिक करके ओके कर देना है। अब यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, अब जब हम पावर डिस्कनेक्ट करेंगे तो हमारा जो फ़ोन है वो नॉर्मल हो जाएगा। और दोस्तों अगर इसके अंदर आप कुछ और भी ऐड करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो, जैसे कि नॉर्मल होने पे यहाँ पे एक साउंड प्ले होना चाहिए तो उसको भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। सिंपली आपको यहाँ पे जो वाइब्रेट ऑफ है इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे ऐड एक्शन अबोव पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको मीडिया पे चले आना है। मीडिया पे जाने के बाद यहाँ पे आपको प्ले स्टॉप साउंड का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जो भी यहाँ पे साउंड यहाँ पे सिलेक्ट करना है उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो जैसे कि यहाँ पे मैंने एक साउंड सिलेक्ट कर दिया और यहाँ पे आपको ओके कर देना है। ओके करने के बाद दोस्तों यहाँ पे हमारा जो माइक्रोज है अब यहाँ पे रेडी हो गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे साउंड भी ऐड हो गया है। अब सिंपली इसको यहाँ पे कोई भी एक नाम आपको दे देना है, जैसे कि यहाँ पे मैं दे देता हूँ यहाँ पे चार्जिंग, ओके, यहाँ पे एक नाम दे देना है। उसके बाद सिंपली आपको क्या करना है दोस्तों, जो प्लस का आइकॉन है उस पर क्लिक करना है और यहाँ पे एक ऐड आएगा, क्योंकि फ्री है तो यहाँ पे ऐड आएगा। तो यहाँ पे सिंपली इसको यहाँ पे कट कर देना है। तो अब यहाँ पे आपका जो माइक्रोज है वो यहाँ पे सेव हो गया है, ऐड हो गया है आपके माइक्रोज में। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे चार्जिंग वाला एक माइक्रोज है वो ऐड हो गया है। तो दोस्तों अब चलो देखते हैं कि ये वर्क कैसे करता है। तो यहाँ पे मैं अपने मोबाइल में चार्जिंग लगाऊंगा और यहाँ पे हम देखेंगे चार्जिंग लगाने पे हमारा जो मोबाइल है वो यहाँ पे वाइब्रेट होता है कि नहीं। तो चलो यहाँ पे मैं चार्जिंग लगाता हूँ अपने मोबाइल में और फिर देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पे मैं अपने मोबाइल में चार्जिंग लगाता हूँ और यहाँ पे हम देखते हैं कि जो मोबाइल है मेरा यहाँ पे वाइब्रेट होता है कि नहीं। तो यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे मैं चार्जिंग लगा दिया हूँ और यहाँ पे जो मेरा मोबाइल है वो यहाँ पे वाइब्रेट हो गया है, साइलेंट हो गया, यहाँ पे आप देख सकते हो। और यहाँ पे मैं जब यहाँ पे चार्जिंग डिस्कनेक्ट करूँगा तो यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे चार्जिंग डिस्कनेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे फिर से नॉर्मल हो गया और यहाँ पे साउंड भी प्ले हुआ। यहाँ पे आप देख सकते हो फिर से यहाँ पे मैं इसे कनेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे आप देखो यहाँ पे फिर से ये वाइब्रेट मोड पे हो गया और फिर से इसे डिस्कनेक्ट करूँगा तो यहाँ पे देखेंगे ये फिर से यहाँ पे नॉर्मल हो गया और यहाँ पे साउंड भी प्ले हो रहा है दोस्तों। तो दोस्तों आपने देखा यहाँ पे हमने बिना किसी एक्स्ट्रा एप्लीकेशन को इंस्टॉल किए हुए अपने मोबाइल में एक माइक्रोस को यहाँ पे क्रिएट कर लिया इस macrodroid एप्लीकेशन में।
यहाँ पे बहुत ही पावरफुल एप्लीकेशन है दोस्तों। इस एप्लीकेशन में आप बहुत सारे इसी तरह से जो माइक्रोज है उसको यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो अपने यूज़ के मुताबिक। मतलब आपको जिस तरह का मतलब टास्क यहाँ पे परफॉर्म कराना है वो यहाँ पे आप क्रिएट कर सकते हो। अगर आपको नहीं आता है तो आपको यहाँ पे टेम्पलेट में भी बहुत सारे जो रेडीमेड माइक्रोज है वो आपको देखने को मिल जाता है, जिसको आप डायरेक्टली एक क्लिक में सेव कर सकते हो और बहुत सारे जो काम है बिना छुए अपने मोबाइल में कर सकते हो। तो काफ़ी पावरफुल एप्लीकेशन है दोस्तों। और दोस्तों इसके अंदर एक बार में आप पाँच माइक्रोस को यहाँ पे सेव कर सकते हो। अगर आपको ज़्यादा माइक्रोस को यहाँ पे सेव करना हो तो आपको इसे परचेज़ करना होगा, लेकिन अगर आप चाहते हो कि आपको ये फ्री में मिल जाए जिसके अंदर आप बहुत सारे माइक्रोस को ऐड कर सकते हो, तो मैं macrodroid एप्लीकेशन पे एक और वीडियो बना दूंगा जिसके अंदर आपको जो फ्री वाला जो वर्जन है दोस्तों उसका लिंक मिल जाएगा। लेकिन इसके लिए दोस्तों आपको चैनल को SUBSCRIBE करना होगा। लेकिन दोस्तों अगर आप पाँच माइक्रोस भी सेव कर लेते हो तो ये काफ़ी होता है आपके लिए। लेकिन अगर आपको कोई नए माइक्रोस को ऐड करना होगा तो आप यहाँ पे पुराने माइक्रोस को यहाँ पे डिलीट कर दोगे तो आप नए नए जो माइक्रोस है उसको यहाँ पे सेव कर सकते हो, या फिर नए नए माइक्रोस को यहाँ पे क्रिएट करके यहाँ पे सेव कर सकते हो। इसके लिए आपको पुराने जो माइक्रोस उसको डिलीट करना होगा, तो आप नए नए माइक्रोस को यहाँ पे ऐड कर सकते हो। और यहाँ पे आपको बहुत सारे जो माइक्रोस के जो टेम्पलेट है वो यहाँ पे आपको मिल जाएंगे, जिसको आप सिर्फ एक क्लिक में यहाँ पे सेव कर सकते हो। और जितने भी रेडीमेड टेम्पलेट है दोस्तों उसको देख के आप आइडिया भी ले सकते हो और उसके अंदर एडिट भी कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि इस माइक्रोस को यहाँ पे ऑफ करना है तो यहाँ पे सिंपली इसे ऑन ऑफ भी कर सकते हो। आप जब चाहे इसे ऑन कर सकते हो, जब चाहे इसे ऑफ कर सकते हो। तो काफ़ी पावरफुल एप्लीकेशन है दोस्तों। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि और भी माइक्रोस को कैसे क्रिएट करते हैं और इसका जो फ्री वाला जो वर्जन है दोस्तों इसका लिंक भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में दे दूंगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतने। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे एक लाइक कर देना और जितने भी व्यूवर्स है दोस्तों जो इस वक्त मेरी वीडियो को देख रहे हैं उनसे एक रिक्वेस्ट है कि लाइक के साथ में जो रेड कलर का SUBSCRIBE बटन है उसको क्लिक करके चैनल को SUBSCRIBE कर लेना और साथ जो नोटिफिकेशन बेल है उसको क्लिक करके ऑल पे कर लेना नई नई वीडियो की अपडेट के लिए। तो दोस्तों चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर लेना ताकि मैं आपके लिए नई नई वीडियोज़ को बना पाऊँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।